हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड अपनी अपनी wish को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। और आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है जो अपनी लाइफ से हर तरह की प्रॉब्लम्स को ख़त्म करना चाहते हैं। वो चाहे हेल्थ इशू हो, चाहे मैरिज इशू हो, चाहे मनी इशू हो, चाहे करियर इशू हो, या फिर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो रहे हैं, तो समझ लीजिए कि ये वीडियो आपके सारे सवालों का जवाब देगा एंड आपकी सारी मुश्किलों को आपसे दूर करेगा। जी हाँ, अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में एंड तक ज़रूर से बने रहिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि डेली का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले वीडियो को आप वॉच कर पाएँ और उसका बेनिफिट्स ले पाएँ। तो इस वीडियो में मैं बहुत ही प्यारी सी छोटी सी टेक्निक शेयर करने वाली हूँ जिसे आप सिर्फ़ और सिर्फ नाइन नाइन वाले Portal पे ही करेंगे। इसलिए मैं एक दिन पहले ही शेयर कर देती हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करके और उन लोगों तक पहुँचाइए जिन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। प्लीज़ गाइज़, अगर वीडियो को देखिए, Portal वाली वीडियो हो, फुल मून वाली वीडियो हो, न्यू मून वाली वीडियो हो, तो उसे शेयर ज़रूर से किया कीजिए ताकि उन लोगों तक वीडियो पहुंच पाए जिन्हें इस वीडियो के बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं वो टेक्निक जिसे आपको नाइन्थ ऑफ सितंबर को करनी है। तो आपको क्या करना है, आपको अपनी जनरल डायरी ले लेनी है या फिर आप कोई सा भी कॉपी ले सकते हैं। बस थोड़ा सा ध्यान रखना होता है कि कॉपी का जो पन्ना है, पेज है, वो साफ़ सुथरी दिखनी चाहिए, मैला नहीं होना चाहिए। तो वाइट पेपर होना चाहिए, मतलब वाइट कॉपी का पेज या डायरी होनी चाहिए। अगर लाइन हो तो भी कोई मैटर नहीं है, थोड़ा ब्लैक कलर अवॉइड कीजिएगा, ब्लैक कलर का लाइन ना हो तो ज़्यादा बेटर है। अब आपको नाइट में ये टेक्निक करनी है नौ बज के नौ मिनट पे। क्या इसके पहले या इसके बाद कर सकते हैं? तो इसके बाद कर सकते हैं, लेकिन ये उस दिन का गोल्डन मिनट होता है, तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव तो मॉर्निंग का टाइम होता है, लेकिन ये टेक्निक आपको मॉर्निंग में नहीं करनी है। मॉर्निंग में अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो मैं इससे पहले जो वीडियो अपलोड की हूँ उसमें बता चुकी हूँ, चेकआउट ज़रूर से कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको नाइट में करना है। नाइट में सबसे पहले आपको मेडिटेशन करना है। कब से कब तक? तो आपको अपने मेडिटेशन को नौ बजने में जब पाँच मिनट कम होगा तब से शुरू करना है और नौ बज के आठ मिनट तक या सात मिनट तक उसे डन कर लेना है। अगर आप खुद से कर रहे हैं तो। अगर आप किसी वीडियो को फॉलो कर रहे हैं, वैसे मेरे चैनल पे भी बहुत सारे मेडिटेशन के वीडियो है, प्लेलिस्ट है जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी मेडिटेशन को या किसी भी मंत्र की चैंटिंग को आप फॉलो कर सकते हैं कल वाले दिन, यानी नौ सितंबर के दिन। तो अगर आप किसी वीडियो को फॉलो कर रहे हैं तो उसका टाइम देख लीजिएगा कितने देर का है, तो उस अकॉर्डिंग आप टाइम का मैनेजमेंट खुद से कर लेना। आपको नौ बज के आठ मिनट तक अपना मेडिटेशन या अपने मंत्र का जाप पूरा कर लेना है। इतना करने के बाद जैसे ही नौ बज के नौ मिनट होता है, आपको शुरू कर देनी है ये टेक्निक। आपने जो भी जनरल डायरी लिया है, कॉपी लिया है, उसके ऊपर अपनी wish को नाइन टाइम्स लिखना है, यानी नौ बार लिखना है। सपोज़ आप हेल्थ मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो आप लिखेंगे कि मैं पूरी तरह से हेल्दी हूँ, thank you, thank you, thank you universe. अब इसी सेम लाइन को आपने नौ बार लिखना है। लिखने के बाद उसे दो बार फोल्ड कीजिए और अपने दोनों हाथों के बीच रख के उसमें अपनी एनर्जी डालिए। कैसे एनर्जी डाली जाती है अगर पता नहीं है तो बता दूँ कि जो चीज़ आपने इस पन्ने में लिखी है उसे आपको जीना है, यानी आपको फील करना है कि आप सच में हेल्दी हैं। अगर एक हेल्दी इंसान रहेगा तो वो किस तरह से रहेगा, ये चीज़ आप विजुलाइज़ करेंगे कि अगर मैं हेल्दी हूँ तो मैं क्या करूँगी हेल्दी रहूँगी तो। अगर आपको किसी भी बॉडी पार्ट्स में प्रॉब्लम है तो बिल्कुल हेल्दी सोचना है कि मेरा वो पार्ट्स बिल्कुल स्वस्थ है। अब इस फीलिंग को आप एक से डेढ़ मिनट तक फील करेंगे, विजुलाइज़ करेंगे और उसके बाद आपको इस पेपर को अपने तकिए के नीचे यानी अपने पिलो के नीचे रख देना है और उसी के ऊपर पूरी रात सोना है। एंड मॉर्निंग में जैसे ही आप उठते हैं तो उस पेपर को डिस्पोज करना है, जलाना नहीं है। आप फाड़ के किसी भी फूल के गमले में उसे डाल सकते हैं अंदर, या फिर आप कहीं भी ज़मीन के अंदर उसे डाल सकते हैं। बस इतना करके let go कर देना है। अब आपको इसके बारे में कुछ नहीं सोचना है, आपने कोई टेक्निक करी, आपकी wish मैनिफेस्ट नहीं हुई, डेस्परेट नहीं होना है, क्योंकि अगर आपकी wish दस सालों से मैनिफेस्ट नहीं हो रही थी तो एक दिन में बहुत बड़ा कोई जंग नहीं किया है आपने कि आपको जितना ही है। अगर wish मैनिफेस्ट हो गई चौबीस घंटे के अंदर तो बहुत ही अच्छी बात। समझिए कि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई है, आप बहुत हाई वाइब्रेशन में हैं, आपके लिए सारी एनर्जीज काम कर रही हैं। अगर wish मैनिफेस्ट नहीं हुई तो समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं से शुरुआत हो चुकी है, आपको दिख नहीं रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि यूनिवर्स आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहा है। कभी भी किसी भी हालत में नेगेटिव नहीं सोचना है। आप टेक्निक और रिचुअल करते रहिए, छोड़िए मत, क्योंकि बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि जब आपकी wish आपके डोर तक आती है तो आप उसे नेगेटिव करके वापस भेज देते हैं। तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, हमेशा पॉजिटिव रहिए। आप जो भी कर रहे हैं ना वो व्यर्थ नहीं कर रहे हैं और व्यर्थ नहीं जा रहा है। अगर इस टेक्निक से रिलेटेड कोई भी डाउट रह गया है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर मेरी इंस्टा आईडी है Sky wing triple two, वहाँ आके आप फॉलो कीजिए और मेरे साथ हमेशा के लिए जुड़ जाइए। इस चैनल पर पहले से भी बहुत सारी वीडियोस हैं आपकी हेल्प करने के लिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक की video, angel number meaning, butterfly meaning and feather meaning, बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की चैंटिंग, मेडिटेशन। जाइए, चेक कीजिए और अपनी लाइफ को पूरी तरह से बदल डालिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का बहुत सारा ध्यान रखिएगा और 999portal पे कोई ना कोई टेक्निक ज़रूर से फॉलो कीजिएगा, बहुत पावरफुल पोर्टल है। तो bye bye and take care, God bless you, thanks for watching.